अब अगला प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, ये भी बहुत अच्छा प्रॉब्लम है। इस प्रॉब्लम को भी मैं एक बहुत ही क्यूट तरीके से सॉल्व करूंगा। इस क्वेश्चन को देखिए, मैं डायमेंशनल एनालिसिस से सॉल्व करूंगा। बच्चे सोचेंगे अरे सर Maths में डायमेंशनल एनालिसिस कहाँ से आ गया, ये तो हम लोग फिजिक्स में पढ़ते हैं। तो यही फ़ायदा होता है, अगर आप फिजिक्स और Maths दोनों में इक्वली इंटरेस्टेड हो ना, तो फिजिक्स के बहुत सारे कॉन्सेप्ट आप Maths में भी यूज़ कर सकते हैं। ये जो एल एच एस में एक्सप्रेशन दे रखा है उसमें देखिए हर जगह क्या है, a minus b, a minus two b. तो ए माइनस बी मैं तभी लिख सकता हूं जब दोनों क्वांटिटीज़ का डायमेंशन सेम हो। अगर ये लेंथ है तो ये भी लेंथ होगा, अगर इसका यूनिट मीटर है तो इसका भी यूनिट मीटर होना पड़ेगा, होगा ना। आपने फिजिक्स में कहीं भी ये नहीं देखा होगा कि कुछ ऐसा दे रखा है कि ten metre minus twenty metre square, ऐसे करके नहीं होगा, नहीं हो सकता है। तो क्वेश्चन में क्योंकि इस तरीके से लिखा है a minus b, a minus two b, a minus three b, तो ए और बी का सेम डायमेंशन ही होगा, क्योंकि आप लाइक टर्म्स को ही ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं ना। और आप यहां से भी देखिए, आपको दे रखा है कि if b is very small as compare to the value of a, तो दो क्वांटिटीज़ को आप कंपेयर तभी कर सकते हैं जब दोनों सेम डायमेंशन का हो ना। आप कभी ये नहीं बोल सकते हैं कि हाँ ये, अ, मास जो है वो टेन के जी का है जो कि लेंथ हंड्रेड मीटर से बहुत ही कम है। कभी ऐसा कोई बोल सकता है क्या? नहीं बोल सकता है ना। You can only compare like physical quantities. तो जब आपको क्वेश्चन में दे दिया कि b is very small as compare to a, it means b और ए जो है वो कंपेरेबल है। कंपेरेबल होने के लिए उनका डायमेंशन सेम होना पड़ेगा, ठीक है। ये बेसिक फंडा समझो। अब देखते ही मैं कह सकता हूं कि ऑप्शन वन और ऑप्शन फोर तो भाई गलत होगा, क्योंकि देखो ऑप्शन वन में क्या है, a square plus b. A square जैसे ही किया तो क्या हो जाएगा, मान लेते हैं कि ए और बी दोनों का यूनिट मीटर है, तो ये हो जाएगा मीटर स्क्वायर और यहाँ आ गया प्लस मीटर, तो मीटर स्क्वायर और मीटर को आप ऐड नहीं कर सकते हैं। उसी तरह ए प्लस बी स्क्वायर, ये भी डायमेंशनली इनकंसिस्टेंट या गलत है। तो फर्स्ट और फोर्थ को तो देखते ही मैंने हटा दिया। एल एच एस में देखिए जो क्वांटिटीज दे रखी है उनका डायमेंशन क्या है, मान लेते हैं कि ए और बी सबका डायमेंशन और यूनिट मीटर में है, तो ये वन बाई मीटर है। तो आप देखिए सेकेंड वाला सही है, ऊपर में मीटर है नीचे मीटर स्क्वायर है, तो ये वन बाई मीटर का डायमेंशन में आ रहा है। थर्ड वाला भी सही है, ऊपर बी स्क्वायर है नीचे ए क्यूब है, तो इसका भी डायमेंशन वन बाई एम है, यानी कि सही ऑप्शन दो या तीन दोनों में से कोई एक हो सकता है, ठीक है। अब तक देखिए मैंने कोई कैलकुलेशन नहीं किया है, इतना लंबा टाइम लग गया क्योंकि मैं घोट घोट के आपको समझा रहा हूँ, अदरवाइज एग्जाम में तो ये देखते ही मैं तीस सेकंड्स में सॉल्व करके बता दूंगा कि थर्ड ऑप्शन सही है। कैसे बताऊंगा, वही ट्रिक, वही मूल मंत्र, वही फाइन पॉइंट, वही शॉर्टकट मेथड आपको समझाना है मुझे, इसलिए इतना टाइम लग रहा है। सेकंड क्यों नहीं होगा मैं समझाता हूँ। क्वेश्चन में दे रखा है कि if b is very very small, मान लेते हैं कि if b tends to zero, अगर b tends to zero है तो जो एल एच एस में टर्म्स दे रखे हैं वो क्या हो जाएगा, सब में b को हटाओ, b को हटाओ, b को हटाओ, तो सारे टर्म्स क्या हो जाएंगे, one by a plus one by a plus one by a, n terms हैं तो क्या हो जाएगा एन बाई ए, यानी कि एल एच एस का सम हो गया एन बाई ए।
एल एच एस का सम हो गया एन बाई ए, तो आर एच एस में क्या है, N, N square N cube, तो एन क्यूब वाला तो, तो टर्म आया ही नहीं ना। तो अगर बी टेंडिंग टू जीरो है तो एल एच एस का सम हो गया N by A, this implies gamma is equal to zero. Question में हमसे गामा की वैल्यू पूछी है, तो हमने दिखा दिया कि अगर बी टेंडिंग टू जीरो है तो गामा को जीरो होना पड़ेगा। सेकेंड ऑप्शन देखिए कितना बदमाश है। सेकेंड ऑप्शन में अगर बी टेंडिंग टू जीरो है तो गामा की वैल्यू क्या आ रही है, वन बाई थ्री ए, तो ये तो हो नहीं सकता है ना। थर्ड ऑप्शन देखिए बिल्कुल सही है, अगर बी टेंडिंग टू जीरो है तो क्या हो गया, ये पूरा गामा की वैल्यू जीरो हो गई, यानी कि थर्ड ऑप्शन सही है। तो ये देखिए मैंने सिर्फ और सिर्फ डायमेंशनल एनालिसिस और लिमिटिंग वैल्यू एनालिसिस करके, है ना, लिमिटिंग केस जो होता है ना कि आप बी को बहुत छोटा कर दो या बहुत बड़ा कर दो, इस केस में तो छोटा ही करना होगा क्योंकि क्वेश्चन में ही दे रखा है। तो लिमिटिंग केस एनालिसिस और डायमेंशनल एनालिसिस करके ही मैंने पता कर लिया कि थर्ड ऑप्शन सही है। पेपर सेटर्स को चाहिए था कि इस तरह के शॉर्टकट ट्रिक को रोकने के लिए वो एक ऑप्शन दे देते जिसमें B square by four A cube, ये एक डमी ऑप्शन देते, तब बच्चों को कन्फ्यूजन होता कि हाँ ये सही है कि ये सही है। लेकिन पेपर सेटर्स ने इतना दिमाग नहीं लगाया, उन्होंने तीन ऑप्शन दिए, मैंने तीनों ऑप्शन को देख के बता दिया डायमेंशनल एनालिसिस से कि भाई ये तीनों क्यों गलत है, सही आंसर हो गया B square by three A cube. अब बच्चे कहेंगे कि सर ये तो ट्रिक हो गया, मान लीजिए कि आ जाता है B square by four A cube, तब हम कैसे कहते कि थर्ड ऑप्शन ही सही है। तो उसको बताने के लिए मैं अब इस क्वेश्चन को बिल्कुल सही सही मेथड से सॉल्व करके आपको दिखाता हूँ। ऐसे लिख सकते हैं एल एच एस वाले टर्म्स को। ये जो पूरा आर बी बाई ए है ना, इसको अगर मैं चाहूँ आर बी बाई ए को, तो इसको मैं एक्स भी लिख सकता हूँ या कोई और नया नाम दे देता हूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और ये भी ध्यान रखना कि this x is much much less than one, क्योंकि क्वेश्चन ही दे रखा है कि b is very small as compare to the value of a. तो आप लोगों को याद होगा कि इनफाइनाइट ज्योमेट्रिक सीरीज का सम क्या होता है, one by one minus x, this is equal to one plus x plus x square plus x cube, ऐसे होता है ना, सबको याद होगा इनफाइनाइट ज्योमेट्रिक सीरीज में। तो आप इस चीज़ को देखिए क्या है, one by one minus R B by A, ठीक है। आर बी बाई ए को हम लोग अगर एक्स माने तो ये जो टर्म है इसको हम लोग इनफाइनाइट ज्योमेट्रिक सीरीज के रूप में लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, लिख दो। तो ये क्या हो जाएगा, वन बाई ए तो बाहर बैठा रहेगा, समेशन ये हो जाएगा one plus R B by A plus R B by A whole square, ठीक है, plus R B by A whole cube. अच्छा दे रखा है कि cube and other higher powers can be neglected, तो जो क्यूब वाले टर्म्स है ना उन सबको मैं नेग्लेक्ट कर देता हूँ। चलो बेटा तुमको मैं नहीं लिखूंगा, ठीक है। तो ये आ गया समेशन कहाँ से कहाँ तक जाना है, समेशन जाना है r is equal to one से लेकर के एन तक। अब जब आप समेशन करेंगे तो समेशन वन क्या आ जाएगा, एन दे देगा। समेशन आर क्या देता है, n into n plus one by two देगा। आपको चाहिए गामा की वैल्यू यानी कि एन क्यूब का कोएफिशिएंट। तो एन क्यूब कहाँ से आएगा, ये जो समेशन आर स्क्वायर होगा ना उसी से तो क्यूब वाला टर्म आता है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि समेशन R square, r varying from one to n क्या हो जाता है, n into n plus one into two n plus one by six होता है। तो जब हम लोग ये वाले टर्म का समेशन करेंगे इसका, तो मुझे क्या क्या मिलेगा, देखिए इससे मुझे ये सब तो मिलेगा ही, n into n plus one into two n plus one by six, ठीक है, एक वन बाई ए भी रहेगा और यहाँ से आ गया b square by a square, तो आ जाएगा b square by a cube आ जाएगा। N into n into two n करिएगा तो ऊपर में आ जाएगा टू एन क्यूब, नीचे में आ गया सिक्स, तो टू बाई सिक्स करिए वन बाई थ्री, ये टर्म हो जाएगा इस तरह से कुछ होगा n cube by three into b square by a cube. तो एन क्यूब का कोएफिशिएंट क्या हो गया, b square by three a cube, यानी कि थर्ड ऑप्शन सही है। तो इतने लंबे तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपने डायमेंशनल एनालिसिस यूज़ कर लिया तो विद इन थर्टी सेकेंड्स आप देख करके बता सकते हैं कि थर्ड ऑप्शन ही सही है।